पीलीभीत बस से टकराकर कार में लगी आग, 5 लोगों की जलकर हुई दर्दनाक मौत। उत्तर प्रदेश के पीलीभीत में एक दर्दनाक हादसा सामने आया, जहां नेपाल से आ रही एक बस और एक कार में टकराव हो गई, जिसमें कार में आग लग गई। आग का गोला बनी कार में बैठे 5 लोग उसी में जलकर खाक हो गए, जबकि बस में सवार कई लोग घायल हो गए, जिन्हें जिला अस्पताल में भर्ती करवाया गया। नेपाल से दिल्ली जा रही सवारी बस आज तड़के जहानाबाद थाना अंतर्गत खमरिया पुल के पास बरेली से पीलीभीत आ रही थी। एक कार से उसकी टक्कर हो गई। टक्कर इतनी जबरदस्त थी कि कार में आग लग गई। आग का गोला बनी कार में बैठे 5 सवार जलकर खाक हो गए, जिनकी अभी तक शिनाख्त भी नहीं हो पाई, जबकि बस पलटने से उसमें सवार कई घायल हो गए, जिन्हें जिला चिकित्सालय में भर्ती करवाया गया, जहां उनका इलाज चल रहा। घटना की सूचना पाकर प्रशासनिक व पुलिस अधिकारी मौके पर पहुंचे। उन्होंने मामले की जांच शुरू कर दी। अभी तक मृतकों की शिनाख्त नहीं हो पाई, जबकि घायलों को इलाज के लिए जिला चिकित्सालय भेजा जा चुका है।
लोग कहाँ गए थे, कहाँ से आ रहे थे?
ये लोग बरेली गए थे अपने साले को देखने, उनके घोड़े ने काट लिया था, तो वहाँ पर कुछ लोग हॉस्पिटल में थे, तो ये लोग वहाँ से देख के रात में 1 बजे वहाँ से चले और रास्ते में ये घटना हो गई।
कितने लोग थे गाड़ी?
5 लोग थे।
कौन कौन थे इसमें?
मुन्ने मंसूरी थे, उनकी मैडम थी, जमील अहमद थे, उनकी मैडम थी, और उनका दामाद जिसकी परसों शादी हुई।
क्या है ये रिश्ते में क्या लगते थे ये?
ये दोनों आपस में साड़ू थे और जो उनका दामाद था उसकी परसों शादी हुई थी 28 मार्च को, और इसी गाड़ी को दहेज में दिया गया था और उसी से ये घटना हो गई। हमें तो सुबह पता चला, इनके जो दूसरे बेटे हैं, उन बेटी की मतलब किडनी खराब है, तो इनके दामाद उनको जब बरेली लेके गए थे बाद में डायलिसिस के लिए, तो वो पहले आ गए। तो घर आके उन्होंने पूछा कि वो लोग अभी तक क्यों नहीं आए, तो सब में हमने जानकारी करी तो हमें कहीं से कहीं तक कोई खबर नहीं मिली। तो हमने रिपोर्टरों को जहाँ तहाँ सूचना दी तो पता चला कि मतलब जो है वहाँ पर एक घटना हुई है और ऐसा ऐसा हुआ है।
मामला है, बरेली साइड में जो बस जा रही थी नेपाल से होते हुए यात्रियों को लेकर के, उसके अपोजिट में बरेली से पीलीभीत की तरफ आते हुए क्विड जो गाड़ी थी उससे टक्कर हो गई। फिर दोनों गाड़ियां खड्ड में पलट गईं और पलट जाने के कारण क्विड में आग लग गई। आग लग जाने से उसमें जो पांच जो व्यक्ति सवार थे, जिसमें 2 महिलाएं थीं और 3 पुरुष, सभी की जलकर मौत हो गई। और जो बस में मामूली रूप से घायल व्यक्ति थे उनका इलाज करा दिया गया है। शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम की कार्रवाई की जा रही है और सख्त विधिक कार्रवाई अमल में लाई जाएगी।
सर, सबों की पुष्टि हो चुकी है?
हाँ, अभी 500 उसमें मिले हैं।
जी।